हलो आइन वेलकम टू फिल्मी बीट्स दोस्तों मैं हूँ आपके साथ सोनम पीयम मोदी को 28 पन्नों का सबूत सौपा गया है CPI जाच की मांग की जा रही है लगादार फांस CPI जाच की मांग कर रहे हैं सुशान्थ केस में आपको बता दें कि अब ये खबर आई है और ये खबर काफी जादा वाइरल हो रही है लोग इस बारे में बात कर रहे हैं कि एक शक्स है जिसने 28 पन्नों का सबूत PM मोदी को जाकर दिल्ली में सौपा है वेल दोस्तों हम आपको बताएंगे कि इस पूरी कहानी का सच क्या है सच ये है कि 28 पन्नों की पूरी एक फाइल बनाई गई है और उसमें सुशान सिंग राजपूत की स्टोरी लिखी गई है वो स्टोरी आपको बताएंगे जब वो कॉलेज में थे वो पढ़ रहे थे जब वो स्कूल में थे वो पढ़ रहे थे वो कैसे छात्र थे वो किस तरह से अपने जीवन यापन करते थे वो किस तरह से अपने रुटीन रखते थे और किस तरह का उनका नेचर था वो सारी चीजें इन्वेस्टिगेट करके, रिसर्च करके एकलबब करी गई हैं, 28 पन्नों में तयार की गई हैं और उनके नेचर, उनके सोभाव से जिन जिन लोग परिचित थे, जिन जिन लोगों से उनकी मुलाकात होती थी, जो जो लोग उनके बारे में जानते थे, उनके दर्च के गए हैं, और उन सब के मुताबिक ये बताया गया है, कि वो इस तना के शक्स नहीं थे, जो जिन्दगी से इतनी जल्दी हार मान जाएं, उन्हें मरवाने की साजिश की गई है, और वो साजिश उन 28 पन्नों में दर्च की गई है, और उन 28 पन्नों में वो सारी बा उन्हों क्या जो सबूत है, वो पीएम मोधी को जाकर दिल्ली में उनकी ओफिस में सौपा है, वो है रवी तिवारी बिहारी, इनके ट्विटर अकाउंट पर मैंने जाके देखा, तो इन्होंने वो पेज डाला हुआ है अपना जो अप्लिकेशन उन्होंने डाली है पीएम इनको कितने सीरियस तरीके से लिया जाएगा और ये जो सीरियस मांग की जा रही है सीपियाई की, इसको कितने गंभीरता से लिया जाएगा और जरूर से जरूर से जरूर से जरूर सेंटरल गोवर्मेंट या स्टेट गोवर्मेंट इसमें कोई ना कोई पुखता, ठोस कद जरूर लेंगे फिलाल जो भी होगा ये तो वक्त बताएगा लेकिन एक पहल जरूर की गई है और फैंस पहल की सरहाना कर रहे हैं आप क्या मानते हैं आपके ख्याल क्या कहते हैं हमें कमेंट करकर जरूर बताएगा वीडियो पसंद आई हो तो दोस्तों लाइक करें बिना बिल्कुल मत जाएगा शेयर कर दीजेगा और नए आए हैं चानल पर तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजेगा बबाई टेक्केर